अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आप लोगों को पीछे नज़र आ रहा होगा इस टाइम मैं टीवी पे बैठा हुआ हूँ तो बेसिकली ये टीवी मैंने अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट किया हुआ है। आप लोगों के लिए एक छोटी सी बहुत मज़ेदार वीडियो बनानी थी लॉकडाउन के रिलेटेड कि जो लोग CYPRUS में इस टाइम बैठे हुए हैं और उन्होंने एक सिटी से दूसरी सिटी मूव करना है तो उनके पास एप्लीकेशन जो है लेटर वो परमिट ज़रूर होना चाहिए। कौन से वाला Travel Permit Application. अच्छा, वो Travel Permit Application अब किस तरह आप लोगों ने अप्लाई करना है तो मैं आज आप लोगों को वो बताने लगा हूँ इस वीडियो में। एक Travel Permit Application किस तरह अप्लाई करना है और दूसरा यहाँ पे आजकल फूड की भी आई हुई है, ड्यूरिंग जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते या जिन लोगों को फूड चाहिए उनको लेके एक अपडेट आई थी मेरे पास। मैंने सोचा कि चलो इस पर भी वीडियो बना दें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। उसमें मैं आप लोगों को प्रॉपर बताता हूँ कि आपने आपके पास Travel Permit Application किस तरह आप लोगों ने बनाना है और फूड के लिए आप लोगों ने ऑनलाइन किस तरह अप्लाई करना है कि आप लोगों को फूड मिल जाए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हमने गूगल ओपन करना है। इस टाइम मेरी ऑलरेडी यहाँ पे फाइल्स वगैरह ओपन होती हैं। जिस तरह मैंने तीन प्रोग्राम सेलेक्ट किए हुए हैं, मैंने मेरे ये पेज हैं जो कि ये मस्ट ओपन होने होते हैं। सबसे पहले बंद करते हैं इन्हें। अब आ गया यहाँ पे गूगल। इस पर आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने यहाँ पे जाना है। यहाँ पे वेबसाइट आप लोगों को, अब मैंने तो ऑलरेडी कॉपी की हुई है, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो वेबसाइट जो है वो मैं नीचे आप लोगों को मेंशन भी कर देता हूँ कि क्या वेबसाइट है, लेकिन मैं आप लोगों को थोड़ा सा क्लोज़ करके दिखा देता हूँ। ये B A S V U R U dot C S G B dot government dot C T dot T R slash, इस पर जाके आप लोगों ने ओके कर देना है। इसके बाद क्या होगा, इस तरह का आप लोगों को एक जो है वो इंटरफेस आप लोगों के सामने आ जाएगा। टी आर एन सी के अकॉर्डिंगली सारा फूड एड एप्लीकेशन फॉर्म ये आप लोगों को नज़र आ रहा हो अगर ये फूड एप्लीकेशन फॉर्म, बिकॉज ये टर्किश में भी है और इंग्लिश में भी है। आपने क्या करना है, फूड एड एप्लीकेशन फॉर्म ये आपके सामने होगा। इसको आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने फिल कर देना है। यहाँ पे अपना आपने नाम मेंशन करना है। मैं कीबोर्ड यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपना नाम मेंशन करूँगा। और इसके बाद मैंने क्या करना है, यहाँ पे अपना, यहाँ पे जस्ट आपने नाम, पहले जो नाम है आपने वो सिर्फ फिल करना है। लाइक मेरा नाम है बिलाल अमजद, मैं यहाँ पे पहले फिल करूँगा बिलाल। फिर यहाँ पे जो फादर नेम होगा मैं वो ऐड करूँगा। इसके बाद यहाँ पे जो होगा पासपोर्ट नंबर, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे नेशनैलिटी आपने पाकिस्तानी या जिस पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश जिस भी कंट्री से आप वो सिलेक्ट करें। इसके बाद आपने यहाँ पे अपना सेलफोन नंबर CYPRUS का मेंशन करना है। कोशिश कीजिएगा अपना ही, अगर आपके पास CYPRUS का नंबर है तो ठीक है, नहीं तो आपका जो फ्रेंड है या जो जिस, जिसके साथ आप रह रहे हैं या किसी भी फ्रेंड का आप यहाँ पे CYPRUS का नंबर एंटर करते हैं, बिकॉज उन्होंने जब भी कर, आपसे कांटेक्ट करना है वो आपके नंबर पे ही करेंगे मोस्टली।
इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट्स आप जहाँ से भी हैं, मगूसा से हैं, गुजली रोड किन्ने, लेफ़्ट के लेफ़्ट कोशा, इसके लिए जहाँ से भी आपने वो मेंशन करनी है। इसके बाद आपने यहाँ पे जो है, यहाँ से जब आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे सिटी आएगी कि आप इस टाइम राइट now किस सिटी में आपने सिटी मेंशन कर देनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे अपना करंट वर्क स्टेटस बता देना है कि आप स्टूडेंट हैं, वर्क कर रहे हैं या क्या है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप ओरंजियम ये सिलेक्ट करें। अगर आप काम कर रहे हैं तो उसके लिए आपको ये दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपने अपना एड्रेस सारा मेंशन करना है। आपके घर में आपकी फैमिली जो पॉपुलेशन है वो कितने आई मीन आप घर में कितने लोग रह रहे हो, यहाँ पे सारा मेंशन करना है। उसके बाद आपने ये लिखा हुआ है कि आपके फैमिली में या आप कहीं वो वो कहते हैं ना माजूर, कहीं वो तो नहीं है तो आपने करना है योक, नो, येस, योक नहीं। इसके बाद आपने क्या करना है, I am not a robot, इस पर क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी बेसिकली ये फिल किया हुआ है, अप्लाई किया हुआ है, तो इसलिए मैं ये दोबारा अप्लाई नहीं कर सकता। I am not robot करके आपने अप्लाई कर देना है। इसके बाद आपको उनकी तरफ से इंशाल्लाह ज़रूर बहुत जल्द रिस्पॉन्स आ जाएगा। तो ये मेरी शॉर्ट सी नहीं, काफ़ी लंबी वीडियो बन गई है, तो मैंने भी तो बस इसके साथ ही मैं आप लोगों को एक और इन्फॉर्मेशन भी दे दूं। अगर आपने रोड पे, स्ट्रीट पे अगर आप मूव करना चाहते हैं एक सिटी से दूसरी सिटी के लिए, तो उसका भी मैं आज आप लोगों को प्रोसेस बता देता हूँ। उसके लिए आपने क्या करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो इस टाइम जो मैं अब आपको दूसरी वीडियो दिखाने लगा हूँ वो उसमें उसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे जाके गूगल डॉट कॉम पे मैंने ऑलरेडी लिंक कॉपी किया हुआ है तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। उसके लिए ये स्पेलिंग आप याद रखिएगा, S T T P permission dot government dot C T E dot T R slash street. इस पर आपने सबसे पहले जाना है। इस इस पे जाने के बाद आपने क्या कर देना है, एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद इस तरह का इंटरफेस अब आप लोगों के सामने आ जाएगा। बेसिकली ये Travel Permit है, आप एक सिटी से दूसरी सिटी मूव कर सकते हैं। अगर आपने कहीं जाना है, कहीं ज़रूरी आपको काम है, तो उसके लिए आपको लाइक आपकी फ़्लाइट है या कोई ज़रूरी काम है, तो उसके लिए आपको ये परमिट आप लोगों के पास होना ज़रूरी है। अब Travel Permit application, तो इसमें अब आपने क्या करना है, यहाँ पे अपना सबसे पहले पासपोर्ट नंबर लिखना है, उसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिखना है, लाइक आपने बिलाल लिख दिया, यहाँ पे सुरनेम में आपने अपना नेम लिख देना है, अमजद लिख देना है, जो भी आपका नेम है। <laughs> मेरा नाम तो अमजद है तो इसलिए मैंने Bilal and father name Amjad लिखा है। उसके अलावा फिर यहाँ पे आपने डे सेलेक्ट करना है, डे सेलेक्ट करना है किस दिन आपने ट्रैवल करना है, महीना सेलेक्ट करना है और साल सेलेक्ट करना है। अपनी ये डेट ऑफ बर्थ आपने इन शॉर्ट मेंशन करनी है। इसके अलावा आपने यहाँ पे टर्किश नंबर सेलेक्ट करना है, आपका है तो ठीक है, अगर आपका नहीं है तो आप अपने किसी दोस्त का टर्किश नंबर लिख सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे अपनी करंट लोकेशन लिखनी है जहाँ पे इस टाइम आप रुके हुए हैं और उसके बाद आपने यहाँ पे डेस्टिनेशन जहाँ पे आपने जाना है आप वो अपनी डेस्टिनेशन लिखें। इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे रीज़न लिखनी है और वैलिड रीज़न लिखनी है। वैलिड रीज़न लिखनी है, अगर आप वैलिड रीज़न लिखेंगे तो ही आपका ये परमिट अप्रूव होगा, अदरवाइज़ नहीं। उसके अलावा फिर यहाँ पे आप अपनी डेट लिखेंगे कि आपने बेसिकली इस टाइम लगा हुआ है पंद्रह तक का कर्फ्यू, इसलिए ये कुछ पंद्रह तक ही जो है डेट वो शो होगी। आपने जिस दिन ट्रैवल करनी है वो वो ट्रैवल आपने यहाँ से लेके और किस दिन तक आपने ट्रैवल करनी है तो वो सिलेक्ट करना है। याद रहे, एक दिन से ज़्यादा आप ये सिलेक्ट नहीं कर सकते, एक दिन से ज़्यादा आप ये सिलेक्ट नहीं कर सकते। अगर सिलेक्ट करेंगे तो वो कैंसिल हो जाएगा हो जाएगा। और और यहाँ पे टाइमिंग भी आपने मेंशन करनी है कि किस दौरान से किस दौरान तक आपने मेंशन करनी है। और आठ से दस घंटे से ज़्यादा ये परमिशन नहीं देते। आठ से दस घंटे अगर आप करेंगे यहाँ से तो अप्रूवल हो जाएगी, लेकिन वो आपकी वैसे अप्रूवल नहीं होगी, क्योंकि वो उसका भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। जब आपने यहाँ पे नंबर लिख देना है, यहाँ पे सबमिट कर देना है, ये डिस्ट्रिक्ट्स भी आपने यहाँ पे लिखनी है कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट है आपकी। उसके बाद जब आप यहाँ पे ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ मेंशन कर देंगे तो जो नंबर आपने यहाँ पे मेंशन किया होगा उस नंबर पे एक टेक्स्ट आएगा। सबसे पहले वो वेरीफाइड टेक्स्ट आएगा कि ये नंबर आपका है, इसलिए वो वेरीफाई करेंगे। उसके बाद क्या होगा, फिर जब आप यहाँ से सबमिट कर देंगे, आफ्टर वेरिफिकेशन जब आप सबमिट कर देंगे तो फिर आपको मैसेज आ जाएगा कि आपकी जो रिक्वेस्ट है वो अप्रूव हो गई है या नहीं। अगर आप यानी कि Travel Permit application आपकी अप्रूव अगर हो गई है तो वो आपके मोबाइल के नंबर पे जो आपने नंबर यहाँ पे मेंशन किया होगा उस पर मैसेज आ जाएगा। तो अगर आप रीज़न जो है वो वैलिड लिखेंगे, तीन चीज़ें इसमें वीडियो में नोट करें कि आपके पास रीज़न वैलिड होनी चाहिए, जो दिन है वो एक दिन ही होना चाहिए और जो घंटे हैं वो आठ से दस घंटे ड्यूरेशन होनी चाहिए ट्रैवलिंग की। अगर आपकी ये चीज़ें ठीक हैं तो ही आपकी ये रिक्वेस्ट अप्रूव अप्रूव होगी, अदरवाइज़ नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए भाई को दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।